Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN। आज के हम इस वीडियो में 64thbpsc के जो कि सेकेंड फेज का इंटरव्यू शुरू हुआ है, उसी के अंतर्गत 5 और 6 जनवरी को जो प्रश्न पूछे गए हैं वो आपके साथ साझा कर रहा हूँ। ये जो पहला इंटरव्यू का प्रश्न साझा कर रहा हूँ, इनका स्नातक और परास्नातक का विषय इतिहास है और इनका वैकल्पिक विषय एल एस डब्ल्यू रहा था। इनसे पहला और दूसरा प्रश्न वही पूछा गया जो पूछा जा रहा है सारे मेंबर से, आपका ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट क्या है, पीजी का सब्जेक्ट क्या है आपका, और ऑप्शनल विषय क्या है। मास्टर्स होने के बाद भी इनसे प्रश्न पूछा गया कि आपने मास्टर्स तो इतिहास में किया है, इसके बाद भी आपने एल एस डब्ल्यू क्यों लिया। किसान बिल से क्वेश्चन पूछे गए, बिहार के किसान अपोज क्यों नहीं कर रहे, बिहार में उस तरीके का आंदोलन क्यों नहीं हो रहा है जिस तरीके से वेस्टर्न यूपी, हरियाणा और पंजाब, राजस्थान में हो रहे हैं। किसान बिल के दो निगेटिव और दो पॉजिटिव पॉइंट्स इनसे पूछा गया। किसान बिल के बारे में कितनी बार वार्ताएं हो चुकी हैं और आगे की वार्ता कब होने वाली है। एमपी लैड जो फंड होता है उससे रिलेटेड इनसे सिचुएशन बेस्ड प्रश्न पूछे गए। आपके अनुमंडल में लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति खराब हो, होते हैं, उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं और उसके प्रिवेंशन के लिए कौन-कौन से कदम आप उठाएंगे। पोस्ट प्रिवेंशन से इनसे प्रश्न पूछा गया। इसके बाद बिहार के 3 मॉन्यूमेंट्स के बारे में पूछा गया कि 3 मॉन्यूमेंट्स जो कि तीनों कालखंड से सम-, संबंधित हों, जो अभी भी सही अवस्था में हो। इतिहास का विभाजन किस आधार पर किया जाता है। इनसे जो मैक्सिमम प्रश्न पूछे गए हैं वो इतिहास से ही पूछे गए हैं और इनका कहना था कि इनका ऑप्शनल सब्जेक्ट एल एस डब्ल्यू होने के बाद बावजूद भी इनसे एल एस डब्ल्यू के प्रश्न नहीं पूछे गए पूरे इंटरव्यू के दौरान। इसके बाद 3 महिलाओं का नाम बताइए जिन्होंने भारतीय इतिहास को एक नया मोड़ प्रदान किया। बंगाल विभाजन के क्या कारण हैं, उसके विरोध क्या किया गया था, इनका जवाब था। इसके बाद इनसे प्रश्न पूछा गया नेक्स्ट, स्वदेशी आंदोलन से कौन-कौन से लोग जुड़े थे, कोई मुस्लिम नेता भी इससे जुड़ा था या नहीं जुड़ा था। इनका कहना है कि इतना ही इन्हें याद है, इतने प्रश्न इनसे पूछे गए। उनका बोर्ड था अरुण भगत सर का, लगभग 10 से 15 मिनट उनका इंटरव्यू चला था। अब नेक्स्ट इंटरव्यू पे चलते हैं हम, जो कि 6 तारीख का इंटरव्यू है, वो उनका इंटरव्यू 5 जनवरी को हुआ था। इनका स्नातक इंजीनियरिंग से था, मटेरियल इंजीनियरिंग, 2018 के पास आउट थे, यानी इनका गैप बहुत ज़्यादा नहीं था। इन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में एंथ्रोपोलॉजी ले रखा है। हॉबी योगा। बोर्ड के चेयरमैन इम्तियाज सर। इंटरव्यू का समय इन्होंने बताया है कि 12 से 15 मिनट और अप्रॉक्स इनका इंटरव्यू चला होगा। ग्रेजुएशन किस सब्जेक्ट में किया है, कहाँ से किया है।
कब के पास आउट हो, पोस्ट प्रेफरेंस क्या है, प्लेसमेंट हुआ था या नहीं हुआ था, अगर अभी आप अपने फील्ड में रहते तो किस तरह की जॉब होती आपकी। इसके बाद इनसे प्रश्न पूछा गया कि सरकार आप जैसे विद्यार्थियों को पढ़ाने में पचास लाख रुपए खर्च करती है, आप मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग बिहार में मिनरल्स एंड मेटल्स के फील्ड में काम करते, तो आपको नहीं लगता कि ये जो मनी है उसका वेस्टेज है अगर आप इस तरीके से अपने कोर फील्ड में ना जाकर दूसरे फील्ड में आने की कोशिश कर रहे हैं तो। आपको एसडीएम बनाया जाए तो आपकी प्रायोरिटीज़ क्या क्या होगी। इन्होंने चार सेक्टर बताया प्रायोरिटीज़ के, health, education, skill development and women empowerment. फिर इनसे पूछा गया कि इन चारों प्रायोरिटीज़ में सबसे अच्छी प्रायोरिटी, मतलब सबसे प्रथम प्रायोरिटी क्या होगी, आपकी प्रथम प्राथमिकता क्या होगी। तो इन्होंने कहा स्किल डेवलपमेंट। तो इस पे इनसे प्रश्न पूछा गया कि इस पर तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ऑलरेडी बहुत सारे कार्य कर रही है, आप क्या करेंगे इसमें इनोवेटिव। एंथ्रो में ही ह्यूमन एवोल्यूशन की थ्योरी बताइए। इसके बाद इन्होंने बताया कि I said sir the latest is synthetic theory, mentioned the factors briefly and concluded by saying that there are older theories also like that of Darwin theory. फिर इनसे पूछा गया कि डार्विन थ्योरी क्या है, तो फिर इनसे क्रॉस क्वेश्चन उसी पे पूछा गया तो ह्यूमन कहाँ से आया, इनका जवाब था कि इवॉल्व फ्रॉम एप्स। तो इन ये पूछा गया कि आप कंफर्म हो, अभी भी डिबेटेड है, सॉरी चेयरमैन सर ने पूछा कि ये कंफर्म हो गया है, अभी भी इस प्रश्न पे डिबेट है। कई जगह तो ये भी लिखा है कि ह्यूमन आर डायरेक्ट क्रिएशन, आपने ऐसा कुछ सुना है। इसके बाद इन्होंने मन की बात अपनी बताई है कि मैंने इस प्रश्न का जवाब नहीं दिया, लेकिन इनके मन में चल रहा था कि इस तरीके का जवाब दे सकते हैं कि in Bhagavad Gita I had once read in which Shri Krishna says that Manu is the progenitor of mankind and it has come from me. This came to my mind but sorry then but I am remained silent. कौन कौन सा योगासन करते हैं, एक योगासन का नाम बताइए जो खाना खाने के बाद किया जा सकता है। इस तरीके के प्रश्न दो बच्चों से पहले भी पूछे जा रहे हैं कि गए थे कि उस योगासन का नाम बताइए जो खाना खाने के बाद किए जाते हैं। किसी दो रेस का नाम बताइए, तो मैंगलोइड और कैसोइड। मैंगलोइड को कैसे पहचानेंगे। इसके बाद उन्होंने इन्होंने उसके फीचर्स बताए, yellowish white skin, short to medium height, strength hair etc. इसके बाद इनसे पूछा गया कि उनकी नाक किस तरीके की होती है। हेवीएस्ट मेटल पूछा गया इनसे। What is cephalic index, इसके प्रकार टाइप्स। ऐसा होता है क्या कि जिसका बोर्ड या लॉन्ग हेड होगा उसमें ज़्यादा इंटेलिजेंस होगा, आप इस मत से सहमत हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सीरियल नंबर क्या है, किस क्रम के वो प्रधानमंत्री हैं।
प्रथम पांच प्रधानमंत्रियों का आप नाम बता दीजिए भारत के। How many Vedas, name them, oldest subject matter of Rigveda. इसके बाद इनसे पूछा गया कि व्हाट इज फेडरल स्ट्रक्चर क्या होता है और भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार होता है, how president of India is elected. संसद के वो कौन से लोग हैं जो कि राष्ट्रपति के चुनाव में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं? तो जो नामांकित सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। इसके बाद इनका इंटरव्यू समाप्त हो गया। चेयरमैन ने कहा कि थैंक यू, अब आप जा सकते हैं। इनका जो मन में चल रहा था उससे इस बात को इन्होंने शेयर किया, इंटरेस्टिंग बनाया है कि इनका फेशियल इम्प्रेशन इस तरीके का था कि अभी तो आया ही हूँ और इतनी जल्दी इंटरव्यू ख़त्म भी हो गया। उन्होंने कहा thank you sir, have a nice day. तो इस तरीके से इन्होंने लगभग विस्तृत रूप में अपने इंटरव्यू के अनुभव को साझा किया है और प्रश्नों को भी लगभग इन्होंने विस्तार से बताया है हमारे साथ। अगला यही भी जो कोई भी स्टूडेंट अगर इंटरव्यू का प्रश्न साझा करता है तो हम आपके साथ लेकर उसे उपस्थित हो गए हैं। अगर हमारा प्रयास आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को आप लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।